दोस्तों, स्कॉटलैंड को आखिरी ओवर में जीत के लिए 26 रन की जरूरत होती है, लेकिन यकीन मानिए जब तक अंतिम ओवर की अंतिम गेंद नहीं फेंकी जाती क्रिकेट प्रशंसकों की सांसें थमी रहती है। दोस्तों, न्यूजीलैंड के खिलाफ स्कॉटलैंड का मुकाबला भारत के नजरिए से काफी महत्वपूर्ण था, क्योंकि अगर आज न्यूजीलैंड हार जाता तो भारत को काफी इससे लाभ होता। आपको बता दूं, न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी कर रही थी दोस्तों, शुरुआत बहुत बेकार रहती है, तीन विकेट जल्दी गंवा देती है न्यूजीलैंड, लेकिन एक छोर से मार्टिन गप्टिल तिरानवे रन की पारी खेलते हैं और उन्हीं की पारी का नतीजा रहता है कि एक सौ बहत्तर रन बनाने में कामयाब रहती है न्यूजीलैंड और स्कॉटलैंड के सामने एक सौ तिहत्तर रन का लक्ष्य रख देती है। लक्ष्य का पीछा करने उतरी स्कॉटलैंड के सभी बल्लेबाजों को स्टार्ट मिलता है, लेकिन बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाते हैं और छोटे-छोटे स्कोर बना के पवेलियन लौटते रहते हैं और यही कारण रहता है कि रिक्वायर्ड रन रेट लगातार बढ़ते रहता है। हालांकि माइकल लीस्क की शानदार बल्लेबाजी का नतीजा रहता है कि मुकाबला चले जाता है लास्ट ओवर में, जहां स्कॉटलैंड को जरूरत होती है छब्बीस रन की। न्यूजीलैंड की तरफ से आखिरी ओवर लेके आते हैं एडम मिल्ने। ओवर की पहली ही गेंद पर ग्रिप्स शॉट खेलकर एक रन भाग लेते हैं, लेकिन दूसरी गेंद खाली निकल जाती है दोस्तों। और अब यहां से स्कॉटलैंड को आखिरी के चार बॉल में पच्चीस रन की जरूरत होती है। ओवर की तीसरी गेंद पर शॉट खेलकर लिस्क दो रन भागते हैं, लेकिन मुकाबला लगभग समाप्त हो जाता है दोस्तों, क्योंकि अब तीन बॉल में तेईस रन की जरूरत होती है, लेकिन ओवर की चौथी गेंद पर लिस्क शानदार चौका जड़ देते हैं। वहीं अगली दो गेंद पर दो सिंगल आता है दोस्तों, और इसी दो रन के साथ न्यूजीलैंड यह मुकाबला सोलह रन से जीतने में कामयाब रहती है। मार्टिन गप्टिल की उनकी शानदार बल्लेबाजी के लिए मैन ऑफ the match चुना जाता है।